नमस्कार, देश की बात में आप सभी का बहुत स्वागत है। अब दिल थाम कर बैठिए भाई। 2024 का चुनाव, अब तक आपने जितने चुनाव देखे हैं उनमें सबसे विकट किस्म का मायावी चुनाव होगा। जी हाँ, मायावी चुनाव। ऐसा चुनाव आपने कभी देखा नहीं होगा। आप सोचिए किसी भी पार्टी के पास कितने कार्यकर्ता हो सकते हैं जो गली गली जाएं, घर घर जाएं और आ, लोगों को अपनी बात समझाएं। लाख, दो लाख, चार लाख, पांच लाख, दस लाख, कागज पर कोई कुछ भी लिखे, लेकिन इससे ज्यादा तो किसी के भाजपा के पास भी नहीं होंगे, है ना। वो मिस्ड कॉल वाले मेंबर नहीं, वो मेंबर जो पांव पांव घूमते हैं सर्दी गर्मी बरसात में, वो कितने होंगे ऐसे ना। कांग्रेस जैसी पार्टियों के पास तो लाख भी मुश्किल से होगा, नहीं होगा देश भर में। लेकिन इस बार आप जानते हो कि माया तो माया होती है, और माया महाठगन हम जानी कह गए हमारे यहाँ <clears throat> संत ऋषिगण। तो इस बार बड़ी पार्टियों के पास असंख्य कार्यकर्ता होंगे, असंख्य, है ना। बहुत चौंकाने वाली बात कि भाई असंख्य कार्यकर्ता कहां से आएंगे? जी हां, असंख्य कार्यकर्ता होंगे और सब अदृश्य होंगे। आपने राम रावण युद्ध का विवरण वाल्मीकि जी की रामायण में भी पढ़ा होगा और गोस्वामी तुलसीदास की रामचरितमानस में भी पढ़ा होगा कि रावण की सेना के तमाम ऐसे थे योद्धा जो विलुप्त हो जाते थे, दिखते नहीं थे लेकिन बाण चलाते थे। क्या कहीं से पत्थर गिरता था, पता लगता था आदमी, बोले आदमी कोई नहीं, पत्थर गिरा सिर्फ राम रावण के युद्ध में। वैसा ही चुनाव होने जा रहा है आपके अपने देश में। मजा आएगा अनलिमिटेड, ये जान लीजिए, फुल मजा। मतलब आप सोच लीजिए कि बॉलीवुड की किसी, हॉलीवुड की किसी फिल्म में इतना मजा नहीं जितना चुनाव में आएगा। अब आप सोचेंगे ऐसा क्या होने वाला है। चलिए, बहुत सस्पेंस भी ठीक नहीं, आपको बता देते हैं। हर बड़ी पार्टी ने अपने पार्टी के ऑफिस से अलहदा अलग कई कई ऑफिस खोल रखे हैं इसी माया जाल की संरचना के लिए, और वहां सैकड़ों की तादाद में बहुत क्रिएटिव कार्यकर्ता, मतलब प्रोफेशनल्स, कार्यकर्ता हैं, प्रोफेशनल्स जो हाईली क्रिएटिव हैं, जो टेक्निकली सुपर साउंड है, वो हायर करके बैठाल दी हैं। ठंडे में एसी में चाय कॉफी बिस्कुट काजू बादाम सब चल रहा है। क्या अब उनका काम क्या है? उनका काम है आपके इस पर दिन में 100-200 चित्र विचित्र चलचित्र ठेलते रहे। क्या ग्रुपों में जाए, ग्रुपों से फॉरवर्ड हो, उसमें लिखा जाएगा कि जागो जागो फलाने जागो, ठीक, साथ जितने ग्रुपों को जानते हैं सब में फॉरवर्ड करिए, अभी नहीं किया तो कभी नहीं करेंगे टाइप की ऐसी ऐसी घटनाएं होंगी जिनका इतिहास से वास्ता नहीं होगा, लेकिन वो इतने रोचक ढंग से इसमें भेजी जाएंगी कि आप पढ़कर आपका दिमाग घूम जाएगा या तो आपका खून खौलने लगेगा। तो उसी खौलते हुए खून में आप 10 20 50 ग्रुपों में ठेल देंगे वो, और पता लगेगा घंटे दो घंटे में वो 10 करोड़ 15 करोड़ 20 करोड़ 50 करोड़ लोगों तक पहुंच गई। अब बताइए, कोई रैली, कोई रेला, कोई मेला, कोई प्रशिक्षण शिविर, कोई कार्यकर्ता शिविर इतनी जल्दी इतनी लोगों तक आपको पहुंचा सकता था? नहीं ना। वो मीम्स बना रहे हैं, वो इतिहास में रंग मिला के अपने ढंग का इतिहास बना रहे हैं, वो किसी पुराने नेता की कोई नई कहानी खोजे दे रहे हैं, वो हुई थी नहीं हुई थी इससे भी मतलब नहीं क्या, और किसने किसको भेजा ये पता लगाना संभव नहीं। ठीक, इसलिए ये मायावी युद्ध है। कोई पार्टी उसको क्लेम नहीं करेगी, ये भी जान लीजिए। भाजपा, सपा, बसपा, टीएमसी, डीएमसी, कोई उसको क्लेम नहीं करेगा। ठीक, और वो सारी भाषाओं में लोग हैं। ये हजारों करोड़ का कारोबार है जो इस वक्त देश में चल रहा है। और मेरा अपना अनुमान है कि सारी पार्टियों को, अगर छोटी बड़ी पार्टियों को आप जोड़ लें तो 1.5 लाख से ऊपर प्रोफेशनल्स इसमें आ, उन, मेरे लिए अच्छा ये है कि उनको रोटी मिल रही है, उनको इसमें नौकरी मिली हुई है, ठेका मिला हुआ है। अब भारत विभाजन से जुड़ी कोई कहानी, ठीक, पटेल बोल रहे हैं, नेहरू बोल रहे हैं, तो हो सकता है कि आवा चेहरा उनका हो, होंठ उनके हिले और पीछे से बीओ कोई दूसरा कर दे। क्या अब आप समझेंगे ये तो जवाहरलाल जी बोल रहे थे। ठीक, ये सब इस बार इतना होने वाला है कि आपका दिमाग घूम जाएगा। सही और गलत की पहचान कोई माई का लाल कर नहीं पाएगा। तब तक तो अगला चुनाव आ जाएगा। जब तक पिछले इस चुनाव के सही गलत को आप समझ पाएंगे तब तक तो दोस्त उनतीस का चुनाव आ जाएगा। और आप कहां से अब एटा में, इटावा में, गंज डुंडवारा में, बकेबर में, बेबर में, पटरौना में बैठा आदमी दुकान पर है, सरकारी सस्ते गल्ले की दुकान पर गल्ला लेने गया, उसकी मोबाइल में कोई चीज गिरी, वो कहां से उसकी सत्यता जांचेगा कि पटेल बोल रहे थे कि नहीं बोल रहे थे। ठीक है ना। ये इस बार बहुत होना है, इतना होना है कि सारी ए, नियंत्रण की कोई भी कोशिश नाकाम हो जाएगी। और ये मायावी चुनाव और भी ज्यादा, आप इसको अच्छा कहिए बुरा कहिए आपकी मर्जी, लेकिन और भी ज्यादा दुर्धर्ष हो गया है। वो इसलिए चूंकि एआई ने भी अवतार ले लिया। एआई समझ रहे हैं ना, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। ये सारी मायाओं की जननी है। क्या? Mother of all miracles, AI. अब ये एआई क्या वाला है भाई? आप पूछेंगे कि भाई अग्निहोत्री जी अब आपने इतना रहस्य खोला तो ये भी बताओ एआई क्या क्या। एआई ये है, वीडियो में आप चार लोग वीडियो बनाओ रोते हुए का, क्या एआई का इस्तेमाल करके उस वीडियो को हंसते हुए में तब्दील कर देगा एक टेक्निकल आदमी। क्या आपके घर में गमी हो गई, आप लोग रो रहे हैं, वीडियो है या स्टिल है, एआई के जरिए उसमें हंसता हुआ कर दिया और नीचे कैप्शन लिख दीजिए, लिख दिया कि रामलाल के यहाँ देखो पिताजी नहीं रहे, फिर भी रामलाल और सब लोग हंसते हुए। ठीक, अब इसका खंडन मंडन करते रहिए, फोटो तो जहां जानी थी वहां चली गई, जिसको उसको काम करना था कर दिया ना, क्या करिएगा। और ये इतनी मारक है। भोपाल गैस कांड याद है? उसमें रात में गैस लीक हुई और सूरज निकलने से पहले तीस हजार लोग मर गए। क्या किसी को पता भी नहीं लगा, सांस में जहर गया और मर गए। ठीक, कोई आदमी नहीं आया। वैसी ही माया, मृत्यु वाली नहीं, लेकिन उसी स्तर की माया इस बार चुनाव में होगी। क्या आप करते रहिए खंडन मंडन। रामलाल का शरीर और श्यामलाल का चेहरा, ऐसे ऐसे दृश्य इस बार आपको चुनाव में दिखेंगे और सब मोबाइल पर, Twitter पर, Facebook पर, इंस्टा पर, संस्टा पर, जितने सोशल मीडिया के मंच हैं उन पर, और उसमें भी खास तौर पर ये जो मोबाइल है, व्हाट्सएप है, इससे इतना खतरनाक हो जाएगा ये चुनाव कि कोई किसी को पकड़ नहीं पाएगा। और आप अदालत में केस ले भी जाएं, किसी अथॉरिटी के पास केस ले भी जाएं कि ये झूठ है कि सच है कि क्या है, तो उसकी जांच पड़ताल में तो तब तक तो सरकार बन जाएगी नहीं, क्या करेंगे? और आप जानते हो चुनाव के समय वोटिंग से एक दिन पहले एक वीडियो आपको चुनाव जिता सकता है और एक वीडियो आपको चुनाव हरा सकता है, ये जान लीजिए। देश के सारे बड़े नेता मिलके एक आदमी के लिए रैली करें, अलग अलग नहीं, उसके पक्ष में ही मान लीजिए ऐसा भी हो जाए, उससे भी ज्यादा प्रभावशाली कई बार एक छोटा सा वीडियो हो, होता है, वो झूठ हो चाहे सच हो। तो झूठ और सच की जो लक्ष्मण रेखा है वो इस चुनाव में माया जाल के चलते विलुप्त हो जाएगी। जो सच है वही झूठ है, जो झूठ है वही सच है, ऐसा घालमेल हो जाएगा कि आपका दिमाग सुन्न हो जाए। और ये करोड़ों करोड़ रुपए का कारोबार है, पूरे देश में चल रहा है। छोटी छोटी पार्टियां भी, और जो भी जहां सरकार में है वो तो समझ लीजिए कि बिल्कुल कमर कस के इसमें लगा हुआ है। उसको लग रहा है कि ये ब्रह्मास्त्र मिल गया, इंद्र का वज्र मिल गया, अब इसके प्रहार से कोई बच नहीं सकता। और सब सब पे चलाएंगे, ये भी जान लीजिए। क्या मजे की बात ये कि सब सब पर चलाएंगे और सबका वो आपका मोबाइल होगा। तो यकीन मानिए अब रामलीला मैदान और बेनियाबाग चौराहा है, बेनियाबाग पार्क और जो बड़े स्थान हैं, दशहरा मैदान मुंबई, इनमें होने वाली रैलियों से 24 के चुनाव का राई रत्ती फर्क नहीं पड़ेगा। कहने को सब लोग स्टार प्रचारक बनेंगे, फिर रैलियां होंगी, लेकिन उनका चुनाव पर इस बार सबसे कम असर होगा रैलियों का। सारा खेल मोबाइल पर होगा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का धुआंधार उपयोग होगा। और शायद इस चुनाव के बाद देश को ये एहसास हो जाए कि तकनीक का ये बेईमानी भरा या शरारत भरा इस्तेमाल भारत के लोकतंत्र को कमजोर कर रहा है। यकीन मानिए, क्योंकि किसी भी व्यक्ति को अपनी सफाई देने के लिए कोई मंच उपलब्ध नहीं होगा। आपके बारे में कोई झूठा ही सही कोई सूचना, कोई ऑडियो, कोई वीडियो फोर्ज किया हुआ चल गया चुनाव के दौरान और कई लाख लोगों तक वर्चुअल अरे रियल टाइम में सर्कुलेट हो गया, तो उसके बाद आप कहां का सफाई देते घूमिएगा? और मान लीजिए आपने सफाई दे भी दी तो कितने लोग सफाई पर यकीन करेंगे? खतरा ये है, सामने कोई लड़ने वाला नहीं दिखेगा जिसकी गर्दन जाके आप पकड़ लें। आकाश से पत्थर बरसेगा, आकाश से फूल बरसेंगे। ये आपकी किस्मत, आपके सिर पर पत्थर गिरे या फूल। लेकिन चुनाव होगा बहुत मायावी, विकट मायावी। धन्यवाद।